चलिए आज हम जिक्र करते हैं एक ऐसी चीज का जिसे हम वेश्व समझ कर फेक देते हैं तो हम बात कर रहे हैं संत्रे के छीलके का जी हाँ आपने सही सुना हम अक्सर क्या करते हैं कि संत्रे को छीलकर उसकी फाड़ियों को खा लेते हैं और उसके छीलकों को फेक देते हैं जब आप इनके फायदों को जानेंगे तो इन्हें फेकना छोड़ देंगे और आप सोचेंगे कि हमने कितना लॉस किया है संत्री के छीलके में बिटामी A और बिटामी C पाया जाता है जो हमारे असकीन और बालों के लिए काफी फायदे मंद होता है संत्री के छीलके में फायवर भर पूर मात्रा में पाया जाता है जो कि हमें कब जिदूर करने में पाचन सक्ती को ठीक करने में और डायविटीज को कम करने में और वेट लॉस आदी जैसे परिसानियों में हमें बहुत मदद करता है अब हम जानेंगे कि वेट लॉस करने में हम संत्री के छीलके का यूद कैसे करेंगे संत्री के छीलके को दो कप पानी में उवाल लेंगे और तब तक उबालेंगे जब तक ये पानी एक कप ना बच जाए एक कप पानी हो जाए तो हम इसे छान कर एक कप मिलेंगे और उसमें एक चमच शहद मिलाकर हम रोज शुबा इसे एक कप पिएंगे और सोने इसे पहले भी इसे एक कप लेंगे एक मन्त में आपको अच्छी खासी रिजल्ट मिलनी शूरू हो जाएगी अब हम जानेंगे कि हाइपर टेंशन, डाइविटिस, कबज और अपाचन की प्रॉबलम में इसका यूज़ां कैसे करें संत्रे के छिल्के को उबाल कर उसे रोज एक कप शुबह लेने पे और दोपहर में खाने के बाद लेने से हमें इन सारी बिमारियों से छुटकारा मिलेगा कि आपके बालों में डेंटरफ की प्रॉबलम है और आपके बाल जड़ते हैं तो भी आप इस छिल्के का यूज़ कर सकते हैं संत्रे के छिलकी को सुखा कर और इसका powder बना ले दो चमच इस पाउडर में दो चमच दही मिलाकर बालों के जडों में लगाने से आपको dandruff की problem खतम हो जाएगी और आपके hair fall की समस्तिया भी दूर हो जाएगी और आपके बाल काफी मजबूत हो जाएगे गोरी और बेदाग त्वचा हर किसी की ख्वाइश होती है और इसके लिए मार्केट में बहुत सारे प्रोडक्ट अभाई लेवल हैं लेकिन आपको पता है कि इन सारे प्रोडक्ट के साइड इफेक्ट भी होते हैं अगर आप इन सारे प्रोडक्ट से बचकर नेचुरल ग्लो चाहते हैं, सुखे संत्रे के छीलके से पाउडर बना के और इस्टोर करके रख लें, एक चमच संत्रे के छीलके के पाउडर में एक चमच बेशन, एक चमच शहद मिलाकर और उसके गच्छे दूद के साथ मिलाकर इसे एक गाढ़ा पयस्ट तयार करें आपने चहरे पर इसे अप्लाइज पर रखें इसके बार यह घुन êtes थाने पानगा लिए आप शlike को दो आप देखेंगे कि एक से दो सब्दोल निखार दिखना करें शुरू हो जाएगा इसे दो से तीन दिन सब्ताह में आप अपलाई कर सकते हैं आप चाहें तो इसे रोज भी अपलाई कर सकते हैं यह आपके चेहरे में एक नेजरल ग्लू लाएगा इसी प्रकार के हेल्थ स्कीन केर और हैर केर से रिलेटेड वीडियो को देखने के लिए आप हमारे चैनल को कर दें और शेयर करें नेक्ट वीडियो में मैं इस पैक को अपलाई करकी आप लोगों को जरूर दिखाऊंगे थैंक यू झाल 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 झाल